लड़की है टोटल?
हम लोग पूरे पचास लड़कियाँ खड़े हैं सुबह नौ बजे से यहाँ खड़े हैं।
हम लोग सुबह से खड़े नौ
सिर्फ दो मिनट का टाइम मिलता है, दो मिनट में दो मिनट दो लड़कियाँ जाती है, थोड़ी सी बात होती है, फिर कुछ नहीं होती। ये कोई तरीका नहीं। हम कॉलेज हमारा है, हम अगर अपनी परेशानी यहाँ नहीं लेकर आएंगे तो कहाँ जाएंगे?
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday यूट्यूब चैनल पे। और आज इस वीडियो में हम कन्या उत्थान योजना की राशि को लेकर के बात करने वाले हैं, जिसको लेकर के जो अभी बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ में हंगामे चल रहे हैं। अभी जो आपने वीडियो देखा ये बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर के एमडीडीएम की कॉलेज की छात्राओं का था और वीडियो का क्रेडिट जो है मुजफ्फरपुर वाओ को जाता है, क्योंकि उनके द्वारा जो है ये वीडियो रिकॉर्ड करा गया है और उन्हीं के द्वारा जो है उनके ऑफिशियल चैनल पे पोस्ट करा गया है। तो छात्राओं को जो आक्रोश था कि उनका जो लिस्ट में नाम नहीं एडिट करा गया है। बिहार यूनिवर्सिटी के तीन बड़े ऐसे कॉलेज हैं जिनके छात्राओं का नाम ऐड नहीं करा गया था। तो सबसे पहला कॉलेज है एमडीडीएम कॉलेज, दूसरा है एलएस कॉलेज और तीसरा है आरएन कॉलेज। और बिहार यूनिवर्सिटी की ही हम बात नहीं कर रहे हैं, बाकी और भी यूनिवर्सिटी की अगर हम बात करें, जैसे कि पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी में अरविंद महिला कॉलेज की भी जो छात्राएं हैं जो कि कॉमर्स से हैं, बीकॉम से हैं, उनका भी जो सेल्फ फाइनेंसिंग के तौर पर शायद से कोर्स चल रहा था, तो उनका भी नाम एडिट नहीं है पोर्टल के ऊपर। हालांकि मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इस रिपोर्ट को जो आप देख रही हैं जो कि 12 तारीख को यानी 12 जनवरी को जारी किया गया था और आज जो है 12 फरवरी को ये वीडियो बनाई जाए, तकरीबन एक महीना हो चुका है। यूनिवर्सिटी और कॉलेज को कोई इन्फॉर्मेशन पता नहीं होता है। कॉलेज में जो टीचर्स होते हैं वो यही कहते हैं हमें नहीं पता है, ये ऊपर से होगा, यूनिवर्सिटी जाइए तो यूनिवर्सिटी कहते हैं कि हमें अभी तक के कोई आधिकारिक सूचना नहीं भेजा गया है, तो हम अभी फ़िलहाल कुछ नहीं कर सकते हैं। हालांकि अगर हम बात करें पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी की, तो पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी में जो है नोटिफिकेशन जो है लगाए जा रहे हैं, जिसमें कि बताया जा रहा है जिन भी छात्राओं का नाम एडिट नहीं है वो कॉलेज में जा कर के अपना सारा डॉक्यूमेंट जो है रजिस्ट्रेशन नंबर, रिजल्ट, प्रोविजनल ये सब जो है जमा कर दे, जिससे कि उनका नाम पोर्टल के ऊपर चढ़ा दिया जाएगा। और अगर आप कॉलेज में नहीं जमा कर पाते हो तो डायरेक्टली यूनिवर्सिटी में जमा कर सकते हैं। लेकिन बिहार यूनिवर्सिटी की छात्राओं को जो है काफ़ी ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ रही है। जब वो कॉलेज से पूछने के लिए जाते हैं तो वहाँ से यही कहा जाता है कि पेपर में तो जो भी छाप दिया जाएगा उसको हम सही नहीं मानते, पेपर में कुछ भी छाप दिया जाता है। जबकि जो है दो हज़ार अट्ठारह से इक्कीस सेशन की जितनी भी छात्राएँ जो कि सेल्फ फाइनेंसिंग पर जिनका भी कोर्स चल रहा है, ज्योग्राफी का भी जो है कोर्स सेल्फ फाइनेंसिंग पे चल रहा है और कॉमर्स का भी जो है कॉलेजेस में जैसे कि L S college, M D D M college और आर एन कॉलेज में सेल्फ फाइनेंसिंग पे कोर्स चल रहा था, इसको लेकिन मान्यता दे दिया गया और इस सेशन की छात्राओं को पचास हज़ार की राशि दी जाएगी। अब आपको जो है मैं बेहतर हेल्प के लिए यहाँ पे कुछ नंबर्स फ्लैश कर रहा हूँ स्क्रीन पे, आप देख लीजिए हेल्प डेस्क के नीचे जो नंबर्स दिए गए हैं, इन तीनों नंबर पे आप ट्राई करते रहिए और इनसे जो है पूछने की कोशिश करिए। उसके बाद जो आप लोग मेल करिए ज़्यादा से ज़्यादा, जो कि नीचे जो है दिया गया है मेल आईडी, इस पर आप अपना मेल जो है लिख सकती हैं जो समस्याएं हैं सेल्फ फाइनेंसिंग को लेकर के, क्योंकि इनके तरफ से बता दिया गया कि नाम आप ऐड कर सकते हैं, पता नहीं यूनिवर्सिटी आनाकानी क्यों कर रही है। ये लोग कह रहे हैं कि हम जो डिटेल्स है वो भेज दें, डिटेल्स भेजना नहीं है, आधिकारिक जो लॉगिन आईडी पासवर्ड दिया गया है वहाँ से सिर्फ नाम ऐड करना है। अगर वो नाम ऐड कर देते हैं तो पोर्टल update हो जाएगा, लिस्ट में नाम आ जाएगा छात्राओं का और उसके बाद इनको भी जो राशि दी जाएगी। अब देखते हैं आगे ये लोग क्या करते हैं। और जो भी छात्राएं पीजी में एडमिशन ले चुकी हैं वो नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन कर ले, वहाँ से भी आपको स्कॉलरशिप जो है मिलता है। तो उसके लिए जो प्रोसेस थोड़ा अलग होता है, आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट बनवाना होता है। इसके लिए भी हम आपको जो एक वीडियो बना करके बताएंगे कि आपको क्या-क्या करना रहेगा एनएसपीए में जो है अपना स्कॉलरशिप लेने के लिए, अप्लाई करने के लिए। तो जो छात्राएं पूछ रही हैं कि मेरा लॉगिन आईडी पासवर्ड कब तक क्या आ जाएगा, तो लॉगिन आईडी पासवर्ड के लिए 10 दिन जो है पूरे हो चुके हैं। बहुत सारी छात्राओं ने पहले ही अपना जो रजिस्ट्रेशन कर लिया था। तो अगर आपकी कोई भी समस्या आ रही है, आईएफएससी कोड गलत डाला गया है आपके द्वारा, या फिर आपने नाम में कुछ गलती कर दी है, तो इसके लिए आप जो हेल्प डेस्क का जो नंबर दिया है इस पर आप कॉन्टैक्ट करके जो पूछेंगे। और लॉगिन आईडी पासवर्ड के लिए आपको थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ सकता है, क्योंकि अभी तक के जो है वेरिफिकेशन प्रोसेस सही तरीके से स्टार्ट नहीं हो पाया है। तो तकरीबन 20 फरवरी 21 फरवरी तक जो है बहुत सारी छात्राओं को जो है लॉगिन आईडी मिलना शुरू हो जाएगा। तो आप लोग बस थोड़ा और प्रतीक्षा करिए। आपके मन में और भी कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछ लीजिए। हालांकि जिनका भी नाम अभी तक के लिस्ट में एडेड नहीं हुआ है तो उनको एक बार अपने कॉलेज में कांटेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ये गलती जो है कॉलेज की है। कॉलेज अगर पहले बता दी होती कि आपका कोर्स सेल्फ फाइनेंसिंग पे चल रहा है तो छात्राएं उस कॉलेज में एडमिशन ही नहीं लेती। अगर आपको अपने पैसे से मतलब है, अपने फ़ंड से मतलब है, तो आप अपना फ़ंड अपना रखे रहिए पास में। यहाँ की छात्राओं को पता है कि अगर हम किसी कॉलेज से स्नातक पास करते हैं तो उसके ऊपर जो कुछ स्कॉलरशिप की राशि दी जाती है जिससे कि वो आगे की पढ़ाइयाँ कर सकती हैं। लेकिन यहाँ की गवर्नमेंट भी कान में तेल डाल के सोई हुई है, घोषणा कर देती है। हालांकि बाद में जो है वो बहुत सारे प्रक्रियाओं से जो आप लोगों को गुजरना पड़ता है। तो आगे और भी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। हालांकि अगर नाम ऐड भी कर देती है जो जो उसमें यूनिवर्सिटी, उसके बाद जो वेरिफिकेशन प्रोसेस में रिजेक्टेड का जो है केसेस सबसे ज़्यादा बढ़ेगा। अभी लॉगिन आईडी पासवर्ड बहुत सारी छात्राओं का आएगा, लेकिन जब वो आगे का प्रोसेस अपना करेंगी उसके बाद किसी न किसी बहाने से, किसी न किसी रीजंस को देते हुए जो है फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और रिजेक्ट और या तो पेंडिंग ड्यू टू किस कारण जो है आपका पेंडिंग में गया है फॉर्म एप्लीकेशन, ये आपको जो है बता दिया जाएगा। उसके बाद जो आपको छः महीने के बाद जो है दोबारा मौका मिलेगा जिससे कि आप करेक्शन वगैरह कर सकती हैं, क्योंकि ये सरकारी काम है और सरकार की तरफ से जो है पैसे दिए जा रहे हैं, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ सकती है। तो बस आप लोग अपना लॉगिन आईडी पासवर्ड का जो है वेट करिए। हालांकि जिनका नाम नहीं एडेड है उसके लिए एक नोटिफिकेशन जारी करी जाएगी, आप लोग को अपने अपने कॉलेज जा करके जो अपना सारा डॉक्यूमेंट वगैरह जो जमा करना होगा। ये update जो है बिहार यूनिवर्सिटी मुजफ्फरपुर के लिए, हालांकि पाटलिपुत्रा यूनिवर्सिटी के लिए ऑलरेडी जो अपडेटेड्स आ चुकी है। एलएनएमयू की जो अभी तक एप्लीकेशन नहीं स्टार्ट हो पाई है, कारण ये है कि एलएनएमयू यूनिवर्सिटी की तरफ से गलत रिजल्ट अपलोड कर दिया गया है। जो मार्कशीट नंबर चढ़ाया गया वो कुछ और है, जो अपलोड करा गया मार्कशीट वो कुछ और है, जिसकी वजह से जो कॉम्बिनेशन है वो नहीं मिल पा रहा है पोर्टल के ऊपर, और इसके कारण जो छात्राएं एलएनएमयू की परेशान हैं। ये समस्या जो है अस्थायी समस्या है और आपको जो है एक से डेढ़ हफ्ते के बाद दिख जाएगा क्लियर होता हुआ, आप लोग अप्लाई कर सकती हैं। तो आपके मन में है ऐसा कोई सवाल तो नीचे कमेंट कर लीजिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, और भी अपडेट्स जो आपको हम देते रहेंगे इसी प्रकार से। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तब तक के लिए हम चलते हैं, धन्यवाद।